नमस्कार दोस्तों, मैं acharya vikas malhotra Lal Kitab astro centre channel पर आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में मैं आपके साथ सेंधा नमक खाने के क्या फ़ायदे हो सकते हैं वो शेयर करने जा रहा हूं। अगर आप रेगुलरली सेंधा नमक अपने भोजन में शामिल करेंगे तो आप बहुत सारी बीमारियों से बचे रहेंगे। इसीलिए ये वीडियो आप अंत तक ज़रूर देखें। हम अपने भोजन में ज़्यादातर आयोडीन वाला नमक यूज़ करते हैं, जिसको आज की डेट में मार्केटर्स बहुत पॉपुलर भी कर रहे हैं, जो फ्री फ्लो सॉल्ट के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन आप शायद नहीं जानते होंगे कि फ्री फ्लो सॉल्ट या आयोडाइज्ड सॉल्ट में केवल तीन मिनरल्स हैं, जबकि सेंधा नमक में 94 मिनरल्स प्रेजेंट हैं। तो सेंधा नमक आप अपने भोजन में भी यूज़ करना स्टार्ट करिए, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। आयुर्वेद में इसे लाहौरी नमक के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये लाहौर से होता हुआ पूरे नॉर्थ इंडिया में बेचा जाता है। आमतौर पर जो आप नमक इस्तेमाल करते हैं आयोडाइज सॉल्ट, उससे बीपी, डायबिटीज़, पैरालिसिस जैसी बीमारियों का डर बना रहता है। उन बीमारियों का बढ़ने का भी खतरा बना रहता है। इसके विपरीत अगर आप सेंधा नमक यूज़ करते हैं तो सबसे पहली बात, सेंधा नमक से आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहता है। आपने देखा होगा सेंधा नमक इतना शुद्ध माना जाता है कि व्रत के भोजन बनाने में इस नमक का उपयोग होता है। इस वीडियो के थ्रू मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि सेंधा नमक अगर आप खाते हैं तो आपको ब्लड प्रेशर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स नहीं रहेंगी। इवन स्किन डिजीजेस या आँखों की बीमारियां, मोटापा, शरीर में जकड़न, इन बीमारियों से भी आप बचे रहेंगे। कुछ लोगों को लगता है कि जो हम आयोडाइज्ड सॉल्ट खा रहे हैं, यानी सी सॉल्ट जो हम ले रहे हैं, वो शरीर के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि हमें तो आयोडीन चाहिए। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूँगा, आयोडीन के चक्कर में ज़्यादा नमक खाना समझदारी नहीं है, क्योंकि आयोडीन तो आपको दही से, दूध से, आलू, हरी सब्जियों से मिल ही जाता है। सेंधा नमक के बारे में आयुर्वेद में कहा गया है कि ये आपको इसलिए खाना चाहिए क्योंकि सेंधा नमक त्रिदोष निवारण करता है, यानी वात, पित्त और कफ के रोग को दूर करता है।
ये पाचन में भी सहायक होता है और साथ के साथ इसमें पोटेशियम और मैग्नीशियम भी पाया जाता है, जो आपके हार्ट के लिए अच्छा होता है। आपने देखा होगा लवण भास्कर चूर्ण, जो कि बहुत पॉपुलर है, उसको बनाने में भी सेंधा नमक का इस्तेमाल किया जाता है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि सेंधा नमक केवल व्रत में नहीं, अपने रोज़ाना के भोजन में भी इसका इस्तेमाल स्टार्ट करिए। इवन सेंधा नमक ये कहा जाता है कि अगर आपको ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, यूजुअली डॉक्टर्स कहते हैं कि आपको नमक नहीं खाना, लेकिन सेंधा नमक के लिए ये कहा जाता है कि आपको चाहे ब्लड प्रेशर रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी हों, आप सेंधा नमक का इस्तेमाल कर, कर सकते हैं। ये पित्तनाशक है और आँखों के लिए बहुत लाभकारी है। कुछ फ़ायदे जो सेंधा नमक खाने से आपको हो सकते हैं, मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रहा हूँ। सभी फ़ायदे शेयर करना पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि वीडियो फिर बहुत लंबी हो जाती है। सबसे पहला फ़ायदा तो ये है कि सेंधा नमक आपको एक्टिव और फिट रहने में बहुत हेल्प करेगा, क्योंकि इसमें 94 मिनरल्स हैं। मैग्नीशियम और कैल्शियम इसमें बहुत अच्छी मात्रा में है, जो आपकी बॉडी को फिट रखने में मदद करेगा। दूसरी बात, सेंधा नमक में जो अरोमा है वो आपकी बॉडी को रिलैक्स करता है। तो जो आप तनाव, चिंता, डिप्रेशन ऐसी समस्याओं से जूझ रहे हैं, उसको ये दूर करता है। तीसरी बात, पेट की सभी बीमारियों से ये आपको छुटकारा पाने में मदद करता है। आपने देखा होगा खाने पीने में लापरवाही, कॉन्स्टिपेशन, गैस, एसिडिटी होना आम बात है। अगर आप सेंधा नमक खाते हैं तो इन प्रॉब्लम्स को आप अवॉइड कर सकते हैं। चौथी बात, भूख को बढ़ाता है। अगर किसी को भूख नहीं लगती तो चुटकी भर सेंधा नमक खाने से आपका डाइजेशन इम्प्रूव होता है, जिसके बाद आपको सही से भूख लग सकती है। इसके अलावा ये आपके मूड को सही रखने में भी हेल्प करता है, क्योंकि सेंधा नमक बॉडी में ऑक्सीजन की सही मात्रा को बनाए रखता है।
इसके अलावा मेटाबॉलिज्म, सेंधा नमक के सेवन से आपकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म लेवल सही बना रहता है। पानी की मात्रा को सही रखने में ये आपकी हेल्प करता है। आपकी बॉडी ठीक से हाइड्रेट करती है और डाइजेशन भी ठीक रहता है। इससे ब्लड सर्कुलेशन भी इम्प्रूव होता है। फाइनली बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सांस रिलेटेड प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं। पोल्यूशन आप जानते ही हैं काफ़ी बढ़ गया है, उससे सांस रिलेटेड प्रॉब्लम्स और ज़्यादा होती जा रही हैं। तो अगर कोई व्यक्ति अस्थमा जैसी प्रॉब्लम से या सांस की और कोई प्रॉब्लम से जूझ रहा है तो सेंधा नमक का सेवन ज़रूर करना चाहिए। अब सवाल ये उठता है कि आप सेंधा नमक का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। मैं आपके साथ तीन टिप्स डिस्कस कर रहा हूँ, जिन टिप्स को फॉलो करके आप सेंधा नमक का इस्तेमाल अच्छे से कर सकते हैं। एक तो आप भोजन में तो ले ही सकते हैं, इसके अलावा तीन चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ जिससे आप सेंधा नमक का बेनिफिट ले सकते हैं। पहला, गरारे करें। आप गुनगुने पानी में थोड़ा सा सेंधा नमक मिला लें और उससे गरारे करें। इससे एक तो आपके दांतों की चमक बढ़ेगी और अगर आपको गले संबंधी कोई भी प्रॉब्लम है, यानी you are suffering from throat related troubles, तो ये जो ट्रबल्स हैं ये आपकी दूर करेगा। दूसरी बात, नहाने में आप इसका इस्तेमाल ज़रूर कर सकते हैं। आप अपनी बॉडी को रिलैक्स करने के लिए, फ्रेश करने के लिए सेंधा नमक को नहाने के पानी में मिलाएं और हल्का सा मसाज करने के बाद गुनगुने पानी से नहाएं। ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। तीसरी चीज़, आप इसे पानी में भी मिलाकर पी सकते हैं और इस केस में ये आपके डाइजेशन से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स को दूर करेगा। तो इस वीडियो में मैंने आपके साथ कुछ ऐसे उपाय शेयर करे जो आप सेंधा नमक को यूज़ करके अपने हेल्थ को और अच्छा बना सकते हैं। विशेष परामर्श के लिए आप हमारे Lal Kitab Astro Centre channel पर अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।